हम लोग क्या देखे हैं? साइन थीटा हम लोग देखे हैं p by H इसका मतलब ये हम लिख सकते हैं p by H अब जरा गौर से देखो छोटू, ये P P के सामने हमारा है तीन और H के सामने हमारा है पाँच। तो P हमारा कितना हो गया? P हो गया थ्री मतलब परपेंडिकुलर हमारा हो गया थ्री और यहाँ आर्गुमेंट क्या है? 37 डिग्री या एंगल भी तुम कह सकते हो। और h हमारा कितना है? H हमारा है फाइव। मतलब P है, h है, B नहीं है, बेस नहीं है। तो सबसे पहले आराम से पाइथागोरस का नाम लेंगे और यहाँ से b का वैल्यू हम लोग निकालेंगे। पाइथागोरस प्रमेय होता क्या है? तो होता है h square बराबर p square plus b square. H का वैल्यू हमारा क्या है? फाइव है, तो हो जाएगा फाइव का स्क्वायर बराबर p हमारा है थ्री का स्क्वायर और प्लस ये b का स्क्वायर। फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, थ्री का स्क्वायर नाइन और प्लस b का स्क्वायर। इसको इधर लाइए तो हो जाएगा पच्चीस माइनस नौ बराबर बी स्क्वायर, सोलह बराबर बी स्क्वायर और इसलिए b बराबर हमारा हो गया अंडर रूट सोलह, b बराबर हमारा हो गया चार। मतलब p है थ्री, b है फोर, h है फाइव। ठीक है, अब निकालना क्या है? तो cos 37 डिग्री और tan 37 डिग्री। अब इजी है निकालना, आराम से हो जाएगा। आराम आराम से बनाना है, ऐसा नहीं कि हड़बड़ हड़बड़ करके जो है पूरा गलती कर देना है। पहला हमको निकालना है cos 37 डिग्री और cos 37 डिग्री को हम क्या लिखेंगे? तो b by h। ठीक, और यहाँ से हमारा हो गया b का वैल्यू कितना है? तो b का वैल्यू हमारा है फोर और ये हो गया फोर और h का वैल्यू कितना है? फाइव, तो ये हो गया फाइव। cos 37 डिग्री होगा फोर बाय फाइव। इसी तरह से दूसरा जो हमारा टी रेशियो निकाल निकालना है हमको वो है tan 37 degree. tan 37 degree इसको हम बोलेंगे p बाई बी। ठीक, और बताओ जरा p का वैल्यू क्या है? P का वैल्यू हमारा है थ्री और b का वैल्यू जो हमारा है वो है फोर। तो यहाँ से tan 37 डिग्री हमारा हो गया थ्री बाई फोर। ठीक, अब साइन 53 डिग्री कह रहा है, कॉस 53 डिग्री कह रहा है और फिर tan 53 डिग्री कह रहा है। ये तीन टी रेशियो और हमको निकालना है, क्या क्या? तो साइन 53 डिग्री, कॉस 53 डिग्री और tan 53 डिग्री, ये हमको निकालना है। तो फिर से हम लोग उसी ट्रायंगल पर लौटते हैं जो शुरू में बनाए थे। ये हमारा ट्रायंगल था, हम ये इसको माने थे 37 डिग्री और इसको हम माने थे, इसको हम माने थे 90 डिग्री। ये 90 डिग्री है भी, देखने से भी लग रहा है। एच हमारा हुआ था 5, मतलब ये था हमारा 5, ये था हमारा 3 जो हम कैलकुलेट किए हैं, और ये हमारा आ गया था 4, ये वाला साइड, ठीक है। तो अब जरा देखो, ये 37 डिग्री, ये 90 डिग्री, तीनों कोण का एंगल कितना, 180 डिग्री। तो यहां पर हम देखते हैं 90 डिग्री प्लस 37 डिग्री, इसको हम मान लेते हैं x, x और तीनों कोण का योगफल कितना होता है, 180 डिग्री होता है। तो ये 180 डिग्री और इधर ये कितना हो गया 7 और ये 127।